तो हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में दोस्तों आज इस वीडियो में मैं लाया हूँ CDR file और भी calendar का जो की coral drop का है तो दोस्तों आप इसको coral drop में editing करके आप अपने दुकान का नाम या तो आप अपने client के दुकान का नाम का calendar बना सकते हैं दोस्तों इसको print करना बिल्कुल ही आसान है और इसको सारा कुछ editing किया हुआ है दोस्तों आपको सिर्फ जो इसमें changes करना है और आपको size में जाके इसको fit कर देना है तो दोस्तों आप इस वीडियो को last track देखें इस CDR file में आपको password लगा रहेगा तो दोस्तों वो password आपको इसी वीड subscribe करें तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को last track देखते रहे हैं इसका CDR file का password जो आपको इस वीडियो के चार भाग में मिलने वाला है तो आप बिना skip किये हुए वीडियो को last track जरूर देखें तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां से अपना दुकान का नाम डालना है फिर यहां से आपको जो इस तरह का आपको जो भी दुकान में facility available है और यहां पर डाल देना है उसके बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं ब्लेक में white color का यह डाला हुआ है तो इसको भी आप यहां से changes कर सकते हैं change करने के दोस्तों, Change करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इसको जो है इसवो पूरा select करके और यहां से control के साथ Q दवाना है तो यह दोस्तों पूरा अंगroop हो जाएगा اور ंगroop करने के बाद दोस्तों changes करने के लिए जिस्ट आपको क्लिक करना है और आपको टेक्स्ट वाले उप्शन में जाके यहां से इसको चेंज कर सकते हैं सेंद दोस्तों अगर आपको कुछ डिलीट करना है तो आपको यहां से सेलेक्ट करना है और यहां से हटा देना है और फिर से दोस्तों अगर यह वाला भी हटाना है तो यहां से इसको भी इसे हटा सकते हैं तो दोस्तों आप जितना चाहें यहां पर हटा सकते हैं या तो एड कर सकते हैं बाकी दोस्तों आपको यहां नीचे पर एड्रेस यहां पर आपको अपना डाल देना है और साथ में य हमारे चैनल पर जरू सब्सक्राइब परें तो चलिए दस्तों मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो